हलो दोस्तों आज हम YUPITED English के अंतरगत पढ़ने वाले हैं Part of Speech Part of Speech के अंतरगत हम पढ़ेंगे The Pronoun और Kind of Pronoun सरोणाम और सरोणाम के प्रकार के बारे में हम जानेंगे ये वीडियो प्रैमरी और जुनियर टेट दोनों के लिए महात पुर्ण है यह चौथी क्लास है इंगलिस यूपिटेट की और अगर आपने पिछली क्लासे नहीं देखी है तो डिस्क्रेप्सर में आपको लिंक मिल जाएगा आप जोड देखिएगा या फिर आप चाहें तो प्लेलिस्ट चक कर सकते हैं चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो सस्क्राइब जरू करेगा और सेयर करना मत भूले चलिए स्टार्ट करते हैं प्रो नाउन क्या प्रो नाउन सरुनाम बोलते हैं इसको हिंदी में pronoun की परिभासा क्या हो जाएगी तो pronoun is a word which is used in place of a noun मतलब क्या हो जाएगा अगर हिंदी में बात करें तो संग्या के इस्थान पर प्योक्त होने वाले सब्दों को सरुनाम कहते हैं जैसे हम उदाहन की बात करें he is very gentle और he it belongs to sohan तो क्या हो जाएगा अगर हम इन दोनों वाक्यों में बात करें pronoun क्या है तो pronoun क्या हो जाएगा he or it he or it जो है ये pronoun हो जाएगा आगे हम देख लेते हैं pronoun के प्रकार kind सा pronoun सरुनाम के प्रकार ठीक है personal pronoun पहला हो जाएगा personal pronoun बेक्तिवाचक सरुनाम परसनल प्रोनाउन से किसी पुरुस बेखती या वस्तु का बोद होता है जैसे उदाण के बात करें उदाण को देख लेते हैं He is going to Delhi, He is singing a song इन दोनों वाक्यों में He और He ये जो दो वस्तुम वर्ड हैं ये हो जाएंगे परसनल प्रोनाउन परसनल प्रोनाउन में He और He और He आ जाएंगे अगर हम बात करें जानवरों और वस्तुमों के लिए तो इट का प्रियोग किया जाएगा इट का प्रियोग किया जाएगा जाएगा जानवरों और वस्तुमों के लिए आगे हम देखते हैं हमारा आगे हो जाएगा हमारा काइंड साफ पर्सनल प्रोनावन के प्रकार तो क्या हो जाएगा बेक्ति वात तक सरुनाम तीन प्रकार की होते हैं कौन कौन से फर्ष्ट परसन उत्तम पुरुस हिंदी में कहेंगे जो बात कहने वाला जैसे आई और वी इसके अंतरगत आएं जैसे यह थर्ड परसन में आ जाएंगे अब हम आगे देख लेते हैं इसको हिंदी में कहेंगे डिमोस्टेटर प्रोनावन का प्रयोग किसी नावन या संग्या के तरफ इसारा करने के लिए करते हैं जैसे वाक्ष की बात हैं तो दिस इज एबुक दो जार और दोज का प्रयोग करते हैं दूर किया देक वस्थों के लिए ठीक है आगे हम देखते हैं तो हमारे आगे देखे हैं Introgative pronoun योट्लाउन जो pronoun प्रश्ण पूचने का कार्य करते हैं यह pronoun Dank 교奶al को कहलाते हैं इनके अंतरगत which what whom whose who आते हैं जैसे लिखा हुआ है बाकर where do you live in Delhi which is your pen यहां पर where और which जो है यह इंट्रोगेट्व प्रोणाउन में आ जाएंगे हम आगे देखते हैं रिलेटव प्रोणाउन क्या रिलेट्व प्रोणाउन संबंद वाचक सरोन नाम रिलेट्व प्रोणाउन का अधिक वाक्यों को जोडने के लिए किया जाता है, इसके अंतरगत who's whom सब्द आते हैं यहां पर विच और दोनों जगा पर जो विच आया है यह संबंद वाचक सरवनाम हो जाएगा रिलेट्व प्रोनाउन ठीक है आगे मैं देखते हैं अच्छा यहां पर क्या हो जब दिश्ट्रिब्यूटिव प्रोनाम क्या विभाग सूचक सरवनाम जो प्रोनाउन किसी वाक्य में बहुत से बेक्टीयों या वस्टूओं मेंसे प्रतेक का बहुद किराते हैं वे विभाग सूचक सरुनाम कहलाते हैं जैसे either of you can go now और अगला वाक्य है none can touch the sky तो यहाँ पर क्या हो जाएगा either और none यह जो है यह आ जाएगे distributive pronoun में विभाग सूचक सरुनाम में आगे हम देख लेते हैं indefinite pronoun indefinite pronoun अनिश्चित वाचक अनिश्चय वाचक सरुनाम अनिश्चय वाचक सरुनाम क्या होते हैं जो pronoun किसी निश्चित बेक्त या निश्चित वस्तु का बोद नहीं कराते हुए indefinite pronoun कहलाते हैं जैसे some only any many much few little little all nobody आद यह indefinite pronoun हो जाएगे अगर हम वाकिकी बात करें तो some are born great तो यहाँ पर जो some आया है और somebody stole my pen तो यहाँ पर जो somebody आया है यह indefinite pronoun हो जाएगे अनिश्चय वाचक सरुनाम में आ जाएगे यह आगे हम देखते हैं reflexive pronoun reflexive pronoun क्या होते हैं निश्चवाचक सरुनाम क्या निश्चवाचक सरुनाम जो pronoun किसी कार्य का प्रभाव सब्जेक्ट पर दरसाते हैं किसी अन्य पर नहीं वे reflexive pronoun कहलाते हैं तर्गत myself, himself, yourself और itself आते हैं जैसे you decided yourself, he hurt himself तो यह हमसेफ और yourself जो है यह reflexive pronoun में आ जाएगे कोई विवा कि आप देखकर बता सकते हैं वहाँ पर कौन्सा प्रणाउन यूज हुआ है वीडियो का आप देखते रहे लास्ट तक तो आगे देखते हैं इंफेंटिक प्रोनाउन तो डूरता सूचक सरवनाम इंफेंटिक प्रोनाउन करता पर दबाव डालते हैं यह प्रोनाउन शदेव नोमनेटिव केस में होते हैं इन प्रोनाउन में सिल्फ या स्लेव लगाते हैं परण तो यह प्राया क्रिया से पहले आते हैं क्रिया से प पर भी देखिए सुट के पहले आया है योर सेल्फ तो यह हो जाएंगे इंफेंटिक दुड़ता सूचक सरुनाम ठीक है आगे हम देख लेते हैं रिसीपोइकल प्रौनाउन जो है यह प्रोणाउन परस पर समान बह violently करते हैं तथार लिया जो ifferमिल्कर बने लिए आते हैं अगर हम वाक्य की बात करें तो जैसे हो जाएगा उदाहरण में मोहन एंड सोहन लवड इच अधर तो यहाँ पर क्या हुआ इच अधर दबवाइज हिल्प्ड सम एन ओधर तो यहाँ पर जो इच अधर और वन एन ओधर हैं यह परवातर सरुणाम रिसी प्रोकल प्रोणाम में आ जाएंगे आगे हम देखते हैं और यहाँ करियोग प्रियोग प्रिशन पूछने क हैं इस्साफ से देखकर बनाउन हो जाएगा वाट क्या पूछ रहा वाट ही इस ए क्रिमिनल वाट ही डिड नाट गो देर यहाँ पर वाट देखकर अंदाजा लगा सकते हैं या फिर आप स्योरी बता सकते हैं कि यहाँ पर इस्क्लामेटिव प्रोनाउन का हुआ है यहाँ पर क्या हो जाएगा वाट और वाट यहां पर आप देख सकते हैं इन दोनों वाक्यों में यहां पर भी myself का प्रियोग myself और himself हुआ है और यहां पर भी himself और yourself इत्यादी का प्रियोग हुआ है इनमें आप चीज एक चीज गौर कर सकते हैं यह किरिया के पहले जो आते हैं जो किरिया दी हुई है इसके पहले जो में आ जाएंगे और यह हैं यह करता के बाद आएंगे करता के जो क्रिया क्रिया के बाद आएंगे ठीक है यहां पर ध्यान देजिएगा क्रिया के पहले आता है तो वह हो जाएगा वह हो जाएगा इंफैटिक प्रोनाउन और रिफ्लेक्सियों में कर जो क्रिया क्रिया के बा बाद आया है yourself ठीक है और यहाँ पर जो क्रिया है फिल्ड फिल्ड के पहले आया है himself या फिर yourself इस चीज से आप iamphatic और reflect Еще निजवांतर सुचक सरोनाम में अंतर कर सकते हैं यहाँ पर हमें देख लेते हैं अंतर कुछ दिये हुए है reflex और specific pronoun में अंतर reflect stan अर्थ अपने आप होता है लेकिन sympathetic pronoun में help का कि्रिया के बाद आता है जब कि इंप्रेटिक प्रोनाउन के पछले तथा संबंधित प्रोनाउन के तुरंत बाद आता है । कि यहां पर हम एक वाकद देख लेते हैं फिल्ड दा ब्लेंक विद स्टिटूबल प्रोनाउन माई सन एंड माई डाटर माई डाटर आर वेरी फांड आफ तो यहां पर कौन सवाक के भरा जाएगा कौन सब्द भरा जाएगा हर सेल्फ, इच अधर देमसल्फ, देमसल्फ या फिर हिमसल्फ उतर आपको बताना है तो उतर क्या हो जाएगा इच अधर क्या इच अधर जो है यहां पर सही उतर हो जाएगा वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करिएगा और अपने दोस्तों के साथ सेयर करना मत भूलेगा, धन्यवाद